हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप सभी? आज हम नया टॉपिक शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है श्वसन। आज हम जानेंगे कि श्वसन क्या होता है और बेसिकली ये हमारी बॉडी में इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्यों है। आप लोगों को पता है कि जब भी आप लोग श्वास रोक लेते हो, आप लोगों का दम घुटने लगता है और आप लोगों को लगता है कि अब बस, अब हम यहीं पर ख़त्म। तो ऐसा क्या होता है? और आपने बहुत सारे केसेस सुने भी होंगे जहां पर दम घुटने के कारण लोगों की मृत्यु भी हो जाती है। तो बेसिकली ऐसा कैसे होता है, क्यों हमारे बॉडी में श्वसन की इतनी ज़रूरत होती है? श्वसन यानी कि श्वासों को ग्रहण करना और बाहर छोड़ना। तो ये पूरा चैप्टर ही आप लोगों का श्वसन टॉपिक पर है। कैसे होता है, क्यों होता है, कैसे फॉर्म होता है, अगर हो तो क्या होगा, नहीं हो तो क्या दिक्कत है, सारी चीज़ें आपको एक एक करके इस चैप्टर में पढ़ाई जाएगी। ठीक है बच्चों, चलिए तो शुरुआत ही करते हैं हम लोग कि भाई आपके पास में बच्चों श्वसन क्या है और यह क्यों ज़रूरी होता है। बहुत बेसिक क्वेश्चन है, बहुत बेसिक। तो श्वसन बेसिकली आप लोग खुद जानते हो कि जब भी हम श्वास लेते हैं और श्वास को छोड़ते हैं, यानी कि श्वास को ग्रहण करना और श्वास को छोड़ना, दोनों ही प्रोसेस में हम क्या करते हैं, अपने आसपास की उपस्थित वायु को अंदर ग्रहण करते हैं फेफड़ों में और फेफड़ों से बाहर छोड़ देते हैं। यही तो श्वसन है। तो ऐसा क्या खास है जो हमें श्वसन की जरूरत पड़ रही है? यही सब कॉन्सेप्ट को लेकर के आज का लेक्चर हम लोग पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले आप लोग यहाँ पर जो बच्चों एक आपको इमेज दिख रहा है, इसमें क्या देख रहे हो आप लोग कि बेटा जैसे ही आप लोग क्या करते हो, श्वसन करते हो, तो आपके फेफड़े फूल जाते हैं और फेफड़े सिकुड़ जाते हैं। तो बच्चों अगर आप लोग पूछे कि श्वसन बेसिकली क्या होता है, तो श्वसन यही है, हमारी बॉडी में वायु का अंदर आना और वायु को बाहर छोड़ना। तो श्वसन क्या होता है? श्वसन यही है, शरीर में फेफड़ों का या फेफड़ों के द्वारा आप लोग लिख सकते हो, शरीर में वायु को ग्रहण करना और उत्सर्जित करना, है ना। दोनों ही प्रोसेस साथ में होती है बेटा। उत्सर्जित का मतलब होता है बाहर निकालना। हम थोड़ी सी टेक्निकल टर्म्स पढ़ रहे हैं यहाँ पर, उत्सर्जन है ना, तो उत्सर्जित करना, वायु को अंदर ग्रहण करना और वायु को उत्सर्जित करना, दोनों ही एक चीज है। मतलब आप बोल सकते हो कि उत्सर्जित करना, बाहर निकालना, ये दोनों ही चीजें कैसी होती है, सिंगल बार आप इसको यूज कर सकते हो। तो यही क्या होता है आप लोगों का श्वसन कहलाता है। तो भाई आप लोगों के दिमाग में अब क्वेश्चन आ रहा होगा कि मैम हम वायु को ग्रहण करते हैं, तो वायु में सबको पता है कि ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, बहुत सारी गैस होती है, लेकिन हमारे फेफड़े सिर्फ एक ही गैस को ग्रहण करने देते हैं, आने देते हैं शरीर में, और उसका नाम है ऑक्सीजन। यानी बच्चों आपके शरीर में वायु में से कौन आता है? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन को हम लोग O2 से दर्शाते हैं। बेटा मैं यहाँ पर आपको नोटेशन लिख देती हूँ, हम लोग ऑक्सीजन को ग्रहण करते हैं, है ना। तो ऑक्सीजन को ग्रहण करना तथा कार्बन डाइऑक्साइड को शरीर से बाहर निकालना, यस बच्चों यही है ना। तो कार्बन डाइऑक्साइड को शरीर से बाहर करना, यही क्या कहलाता है बेटा? श्वसन कहलाता है। इसको आप लोग और भी डिटेल में पढ़ोगे तो बेटा क्या होता है यहाँ पर, जब भी श्वसन की प्रोसेस होती है तब आप क्या करते हो, आपके बॉडी में ऑक्सीजन को अंदर लेते हो, इनहेल करते हो, अंतर्ग्रहण करते हो। आप लोग क्या कर रहे हो, पूरे वातावरण की जो भी ऑक्सीजन है उसको अंदर लिया और बच्चों आपके बॉडी के अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड को निकाल करके फेंकते हो। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का लफड़ा क्या है, आओ हम नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। बेसिकली यही बच्चों श्वसन है, जहां पर आपको समझना है कि श्वसन में पूरी प्रोसेस क्या होती है। श्वसन, ये सही बात है कि ऑक्सीजन को ग्रहण करना और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ना ही श्वसन है, लेकिन इसके पीछे का पूरा बच्चों पोथी क्या है हमको ये समझना है। तो सबसे पहले जानते हैं बच्चों, एक छोटे से एनिमेशन से, छोटों से ज़्यादा एनिमेशन वाली बात नहीं है, बस समझो इसको कि जब भी आप क्या करते हो, आपके शरीर में ऑक्सीजन को ग्रहण करते हो, तो श्वसन का ज़रूरत या श्वसन की हमको ज़रूरत इसीलिए पड़ जा रही है कि जब भी हम ऑक्सीजन को शरीर में ग्रहण करते हैं तब एक बहुत ही बढ़िया सी प्रोसेस होती है बॉडी में। देख सकते हो बच्चों, हमारी ये है श्वास नलिकाएं, आप लोग देख सकते हो बेटा, या यहाँ पर क्या है आप लोगों की ये वाली, ये ब्राउन कलर की जो आप लोग देख रहे हो, ये है आप लोगों की श्वास नलिका, यानी कि इसी नलिका से होकर के आपकी वायु शरीर में प्रवेश करती है। तो भाई ये है आप लोगों की श्वास नली। अब बच्चों इससे क्या होता है, वायु पूरी फेफड़ों में अंदर भराती है। तो सिंपल सी बात है भाई, फेफड़ों में वायु भराई तो ऑक्सीजन वो जाती कहाँ है? तो ये ऑक्सीजन जैसे ही फेफड़ों के अंदर फुल होती है, भराती है, तो फेफड़ों के अंदर पूरी की पूरी ऑक्सीजन आप लोगों की जाती है। ये आपका हृदय है बच्चों, इससे कंफ्यूज नहीं होना, ये आपका हृदय है, है ना, हृदय ऐसे फेफड़ों के बीच ही में होता है। तो बेटा आपके पूरे शरीर की अंदर क्या होती है, जो ऑक्सीजन होती है फेफड़ों में पूरी पूरी भरा जाती है। आप लोग देख सकते हो पूरी वायु फेफड़ों में भरा जाती है और फेफड़े फूल जाते हैं।
फेफड़ों में उपस्थित बेटा आप लोग ढेर सारी क्या देख रहे हो, बहुत पतली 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 नलियां देख रहे हो। ये नलियों के अंदर क्या होता है, ऑक्सीजन बच्चों अवशोषित होती है, जैसे कि आप लोग यहाँ देख सकते हो। हर एक पतली पतली नलिका के अंदर बच्चों क्या होता है, रक्त होता है। तो क्या होगा कि जैसे ही ऑक्सीजन शरीर में आती है तो वो रक्त में मिल जाती है। जी बच्चों, ऑक्सीजन जो है फेफड़ों में है ना बेटा, ऑक्सीजन फेफड़ों में उपस्थित जो भी रक्त वाहिनियां हैं, है ना, जो भी रक्त वाहिनियां हैं बच्चा, इन रक्त वाहिनियों में उपस्थित में उपस्थित उपस्थित रक्त में मिल जाता है, है ना। बहुत सिंपल सी चीज है भाई। तो अगर वो रक्त में मिल जाता है तो क्या होगा बच्चों, अब ये शरीर के अन्य हिस्सों तक जाएगा। अब क्या होगा कि हमारी बॉडी में हमने क्या किया, ऑक्सीजन को ग्रहण किया, तो हमारी बॉडी में ऑक्सीजन आई, ऑक्सीजन आएगी फेफड़ों में। आप लोग देख रहे हो ढेर सारी पतली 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 पतली, देखो बेटा बहुत पतली पतली क्या है नलियां, आप लोग देख सकते हो बहुत ही बारीक बारीक। ये देखो ये सारी की सारी क्या है, बहुत पतली पतली सी आपको नलिकाएं दिख रही है। इनमें क्या होता है बेटा, जो भी ऑक्सीजन आती है वो उपस्थित रक्त वाहिनियां, इन नलिया को क्या बोलते हैं बेटा, ये जो पतली पतली पाइप्स देखते हो ना आप लोग, इसे कहते हैं रक्तवाहिनियां। और यही बच्चों आप लोगों को क्या करती है, यही रक्तवाहिनियां क्या करती है बच्चा, यही रक्त वाहिनियां सिंपली आपके रक्त में ऑक्सीजन को घोल देती है और ये ऑक्सीजन शरीर में चला जाता है। ये ऑक्सीजन बच्चों फिर कहाँ चला जाता है, शरीर में चला जाता है। अब ऑक्सीजन शरीर में जाता है तो क्या होता है, जैसे ही ऑक्सीजन रक्त में घुल के आपकी बॉडी में जाएगा तो ये एक एक कोशिका तक आपका पूरा ऑक्सीजन चला जाता है। तो आपकी कोशिकाओं में क्या होता है बच्चों, एक बहुत ही अच्छी प्रोसेस होती है, है ना। वहां पर आपका जो भी भोजन होता है, स्पेशली ग्लूकोज, तो जब ऑक्सीजन फेफड़ों में उपस्थित बच्चों ऑक्सीजन होता है जो रक्तवाहिनियों में मिल गया है, वो रक्त के माध्यम से कहाँ जाएगा, कोशिकाओं में जाएगा। तो बेटा ये ऑक्सीजन कहाँ जाता है, ये ऑक्सीजन जाता है बेटा कोशिकाओं में। ये किधर जाएगा, ये जाएगा कोशिका में। और भाई कोशिकाओं में जाने के बाद क्या करेगा, कोशिकाओं में जाने के बाद बच्चों भोजन को दहन करता है। जाने पर भोजन का दहन होता है ऑक्सीजन की उपस्थिति में। तो भोजन का बच्चों दहन ही तो क्या करता है, आपको ऊर्जा देता है। इसी प्रोसेस से आपको क्या मिलती है बेटा? ऊर्जा मिलती है। बहुत सिंपल, बहुत सिंपल। क्या हो रहा है? सबसे पहले ऑक्सीजन कहाँ जा रही है? फेफड़ों में। फेफड़ों से रक्त वाहिनियों में, रक्त वाहिनियों में गई, रक्त में मिल गई, कहाँ पहुंची? कोशिका पे। तो कोशिकाओं में जैसे ही गई तो क्या हुआ बेटा? भोजन का वहां पर दहन होगा। तो जो भी आप लोग खाते हो, स्पेशली बच्चों कार्बोहाइड्रेट्स, वसा, तो आप लोग खाते हो तो ग्लूकोज मिलता है। तो ग्लूकोज का क्या होगा बेटा? वहां पर दहन होगा, और वो दहन काय में कन्वर्ट हो जाता है? एनर्जी में, ऊर्जा में। क्लियर? सिंपल है, कुछ नहीं। हम ऑक्सीजन इसीलिए ग्रहण करते हैं ताकि हमारा भोजन को हम क्या कर सके, ऊर्जा के रूप में प्रयोग कर सके। आप ये स्टेटमेंट भी लिख सकते हो। हमारे शरीर में ऑक्सीजन यानी कि हमको O2 की जरूरत ही बच्चों क्या होती है, O2 की जो जरूरत है वो क्यों है? बेसिकली बच्चों आपको आपके भोजन से क्या करना है बेटा, भोजन से ऊर्जा प्राप्त करने में, भोजन से आप लिख सकते हो ऐसा, भोजन से ऊर्जा प्राप्त करने में आप लोगों को नीड होती है किसकी? ऑक्सीजन की। क्लियर? यस। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो भाई ये बात थी आप लोगों की किस बारे में? ऑक्सीजन के बारे में। अब बच्चों थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं। तो यही थी भाई ऑक्सीजन हमने यूज कर ली। अब बेटा भोजन को जो दहन होना होता है, आप लोग देख रहे हो कि ऑक्सीजन की नीड से हम लोग भोजन को क्या कर रहे हैं, दहन कर रहे हैं। अब ये जानेंगे कि भाई क्या भोजन का दहन अलग-अलग रूप से भी होता है? क्या हम सिर्फ वायु की उपस्थिति में ही कर सकते हैं क्या भाई दहन? अब आपके पास में भी सोचने वाली बात होगी कि मैम क्या ऑक्सीजन का होना जरूरी है? चलो अब देखते हैं। बेसिकली अब बच्चों आप लोगों से इंट्रोड्यूस होने वाले हैं दो प्रकार के श्वसन। श्वसन दो प्रकार का होता है, पहला होता है बेटा वायवीय और दूसरा अवायवीय श्वसन। ठीक है, तो बच्चों वायवीय और अवायवीय श्वसन में आप लोग सिंपल सा लिख सकते हैं कि श्वसन दो प्रकार का होता है। नंबर एक वायवीय श्वसन। अब बच्चे लोग इसमें बहुत कंफ्यूज रहते हैं, मैम वायवीय श्वसन क्या होता है, और फिर बच्चों कुछ बोलते हैं कि मैम हमको अवायवीय श्वसन बिल्कुल भी समझ में नहीं आता। बेटा समझने वाली कोई बात नहीं है, पूरी तरीके से इसके नाम पर जाओ। सभी लोग बच्चों नाम को ध्यान से पढ़ो। एक है वायवीय श्वसन, दूसरा है अवायवीय श्वसन। वायवीय का मतलब क्या होता है? वायु, और अवायवीय मतलब वायु की अनुपस्थिति। दोनों ही बहुत बच्चों बढ़िया चीज है, बहुत बेहतरीन चीज है। आप लोगों को इतना दिमाग नहीं खर्च करना है इस पर, क्योंकि देखो वायवीय श्वसन का मतलब होता है बच्चों वायु की उपस्थिति में भोजन का जब दहन होता है, है ना, भोजन का दहन होता है तो बच्चा तब इस प्रकार के श्वसन को हम क्या कहते हैं बेटा, इस प्रकार के श्वसन को हम कहते हैं कि ये वायवीय होगा। हम इस प्रकार के श्वसन को वायवीय श्वसन कहते हैं, नो डाउट, ठीक है। बट बच्चों जब बात आती है किसके, जब बारी आती है अवायवीय श्वसन की, तो बेटा अवायवीय श्वसन में क्या होता है, जो भोजन का दहन होता है, तो बेटा भोजन का दहन बिना वायु यानी कि बिना ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है। तो आप लोग लिख सकते हो बिना ऑक्सीजन की उपस्थिति में, ठीक है, की उपस्थिति में। यस बच्चों, क्लियर सभी को? इतनी बात क्लियर सभी को? यस। तो बच्चों बेसिकली सिंपल सी बात है, जब हमारा खाना ऑक्सीजन की उपस्थिति में पचेगा तो वायवीय, जब वो बच्चों ऑक्सीजन की उपस्थिति में नहीं पचेगा तो अवायवीय। तो बेसिकली ये वायवीय श्वसन और अवायवीय श्वसन क्या होते हैं ये भी समझना और जानना बहुत जरूरी है। बच्चे बहुत कंफ्यूज, बहुत ज्यादा कंफ्यूज कि मैम ये वायवीय श्वसन में कैसे हम बिना मतलब ऑक्सीजन का यूज करते हैं और अवायवीय में बिना ऑक्सीजन के कैसे कर लेते हैं। बहुत कंफ्यूज, पता नहीं मैं इतना क्लास पढ़ाती हूँ बच्चों को, इतनी बार बताती हूँ, बच्चे हमेशा यहीं आकर अटक जाते हैं कि मैम श्वसन के प्रकार कितने होते हैं। अरे भाई हम बिना, आपको पता है कि हम बिना ऑक्सीजन के जिंदा नहीं रह सकते, है ना, लेकिन ऐसे बहुत सारे जीव हैं जो बिना ऑक्सीजन के भी श्वसन कर रहे होते हैं। तो बच्चों इसीलिए दो प्रकार के श्वसन होते हैं। अगर हम मनुष्यों की बात करते हैं बेटा, तो मनुष्य और भी हमारे जैसे जो जीव होते हैं वो करते हैं वायवीय श्वसन। लेकिन बहुत सारे जीव जैसे कि यीस्ट हो गया और भी बहुत सारे छोटे छोटे जीव, सूक्ष्म जीव, खास करके जीवाणु, कवक वगैरह की बात कर ली जाए, ये ऐसे होते हैं कि इनको फर्क ही नहीं पड़ता, ये बच्चों बिना वायु के भी श्वसन कर सकते हैं। तो दूसरा होता है आप लोगों का अवायवीय श्वसन। ठीक है बच्चों, क्लियर? यस ना? ओके। अब बच्चों हम पढ़ते हैं वायवीय श्वसन और अवायवीय श्वसन क्या होता है। तो होपफुली बच्चों आप लोगों को इसको एक एक करके समझना होगा। तो मैं आप पे भी ज्यादा बर्डन नहीं डालना चाहती क्योंकि एकदम से श्वसन समझना थोड़ा सा टिपिकल होता है। कोई भी नया कॉन्सेप्ट पढ़ने पर आपको थोड़ी घबराहट तो होती ही है। तो लेट्स कवर इट अब बच्चों यहीं पर हम इसको क्या करते हैं, एंड करते हैं, एंड हम पार्ट टू में वायवीय अवायवीय श्वसन को पूरी डिटेल में पढ़ेंगे क्योंकि वो बहुत ही बेहतरीन और लंबा टॉपिक है, ताकि बच्चों आप लोगों को बिना डाउट के, बिना शक के क्या हो जाए, श्वसन चैप्टर समझ में आ सके। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर हम लोग क्लास को बच्चों यहीं पर पॉज करते हैं, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में, पार्ट नंबर टू।